देखिए, एक शब्द है आपका शोषित, जो शोषण से बना है। क्या अर्थ और मतलब होता है, इंग्लिश हिंदी दोनों में समझते हैं, सेंटेंसेस में भी इस वर्ड को यूज करके देखते हैं। देखिए, शोषित बोलते हैं इंग्लिश में ऑप्रेस्ड या विक्टिमाइज्ड, डिप्रेस्ड या एक्सप्लॉयटेड। मतलब होता है the victim whom treated in a cruel and unfair way and not given the same freedom, rights and etc as other people have, that is called Shoshit. Hindi अर्थ होता है उत्पीड़ित या पीड़ित, दबा कुचला, दबा हुआ, सताया हुआ, मजबूर या बेबस। मतलब जिसे दबाया गया हो, जिसे पीड़ा दी गई हो, जिसे सताया गया हो या जिसका शोषण किया गया हो, उसको हम शोषित बोलते हैं। एग्जाम्पल से इसको सेंटेंसेस में यूज करके और भी अच्छी तरह से समझते हैं। जिसको बोलेंगे क्या वो किसी शोषित वर्ग से हैं, मतलब does he belong to any depressed class. इसी तरह से दूसरा एग्जाम्पल हो जाएगा इसी से संबंधित कि शोषित समाज के लोगों का मनोबल शोषण की वजह से गिर जाता है। मतलब इंग्लिश में the moral of the people of the exploited society falls due to the exploitation. ठीक है, तो उम्मीद है आपने शोषित शब्द को हिंदी और इंग्लिश में एग्जाम्पल के साथ में अच्छी तरह से समझ लिया है। Thanks for watching Educare Desk. Please like this video and subscribe my channel to get more videos like this. Thank you.